Welcome to KG club. आज हम लोग IGNOU का एक बुक है हिस्ट्री की B H I one zero seven जिसका एग्ज़ाम होने वाला है। तो B H I E one zero seven और E H I zero seven दोनों यूरोपियन हिस्ट्री से रिलेटेड सब्जेक्ट्स हैं। तो आज हम ये दोनों ही सब्जेक्ट का सिलेबस सेम है, क्वेश्चन कॉमन है, तो दोनों ही सब्जेक्ट्स का हम, हम लोग टॉपिक्स और क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं, जो कि एग्ज़ाम में आने का, जिसका एग्ज़ाम में आने का बहुत ज़्यादा चांस है। ठीक है, पहला क्वेश्चन देखिए इसमें क्या है। Revolution of 1789 in France. France में सेवनटीन सत्रह सौ नवासी की क्रांति क्या थी? ये बहुत ही बड़ा रेवोल्यूशन, बहुत बड़ा रेवोल्यूशन था, जिससे वहाँ पे फ्रांस में जो इम्पेरियल रेन था ना, उसका अंत हो गया। ठीक, तो इसके बारे में आप लोग देख लीजिएगा। दूसरा है how do the industrial revolution start and develop in Britain. Britain में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन कैसे स्टार्ट हुआ, इंडस्ट्रीज कब से बनना पनपना शुरू किया, इसके पीछे का राजन, रीजन क्या था। ठीक है, और इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से वहाँ की इकोनॉमिक्स पे क्या असर पड़ी, ये सब आप लोग इसमें लिख दीजिएगा। तीसरा क्वेश्चन है various theories of imperialism in Europe. Europe में जो इम्पेरियलिज्म था कि वहाँ वहाँ पे जो ये साम्राज्यवाद फैला हुआ था, उसका ढेर सारे थिंकर्स ने इसको, इसका थ्योरीज को डिस्कस किए हैं। इसके पीछे का थ्योरी क्या था, इम्पेरियलिज्म के पीछे का आ, क्या कारण था, उसको आ, ये सब थिंकर्स ने बताया है। आप लोग इसमें लिख देंगे। मैं कुछ बता देता हूँ आपको थिंकर्स के नाम जो इस इम्पेरियलिज्म इन यूरोप, मतलब यूरोप में साम्राज्यवाद के बारे में जो बताए हैं, आप लोग उसके बारे में पर पढ़ लीजिएगा। तो वो सब है, जैसे कार्ल मार्क्स, इन्होंने थ्योरी दिया नहीं, लेकिन इनका जो टॉपिक था, जो इन्होंने अपनी बुक में लिखा था, उसमें ऐसा ही अनुभव वो अपना डाले हैं। दूसरा है जे ए हॉब्सन, उन्होंने क्या कहा आप लोग देख लीजिएगा। जे ए हॉब्सन का मेन कहना था कि ये जो इम्पेरियलिज्म फैलता है, साम्राज्यवाद कहीं फैलता है, तो वहाँ पे इनकम का इनकम का लेवल एक समान नहीं होता है, ऊपर नीचे होता है। मतलब जो इम्पेरियल इम्पेरियल कंट्री है, जो उसको अपना गुलाम बनाए हुए है, उसका इनकम ज़्यादा रहेगा और वहाँ के इंसान का कम रहेगा। तो वो जे ए हॉब्सन का ये कहना था। तो कुछ नाम है जो आप देख लीजिए, कार्ल मार्क्स हो गया, जे ए हॉब्सन हो गया, आर हिलफर्डिंग हो गया, ठीक है, आर हिलफर्डिंग, उसके बाद रोजा लग्जेमबर्ग और लेनिन। इन्होंने इम्पेरियलिज्म को लेकर के क्या कहा, इसको आप लोग देख लीजिएगा।
अब है रिफॉर्म एक्ट ऑफ 1832, 1832 का रिफॉर्म एक्ट क्या था? तो ये रिफॉर्म एक्ट कहाँ शुरू हुआ था? तो ये ब्रिटेन में शुरू हुआ था। और ये रिफॉर्म एक्ट का मैं चार पांच पॉइंट आप लोगों को बता देता हूँ। इस रिफॉर्म के तहत वहाँ ब्रिटेन की जनता चाहती थी आ, कि आ, सीट जो है, पार्लियामेंट्री सीट जो है, उसका रीडिस्ट्रीब्यूशन हो ना डेमोग्राफिक पैटर्न पे, जहाँ का पॉपुलेशन पॉपुलेशन के हिसाब से सीट वहाँ पे आ, सीट का बंटवारा हो। और अगर कहीं पे पॉपुलेशन बहुत कम है, हाँ, तो फिर वहाँ से सीट हटा लिया जाए, मतलब वहीं सीट रखिए जहाँ इसकी ज़रूरत हो। उसके बाद तीन परसेंट इसके तहत वोटिंग का बात रखा गया, लेकिन प्रॉपर्टी राइट्स वोटिंग का फिर भी रह गया, जिसको प्रॉपर्टी है वही वोट देगा, जिस वजह से सिर्फ और सिर्फ तीन परसेंट लोग ही वोट देते थे, ठीक है। और इन्होंने इस एक्ट में क्या हुआ रिफॉर्म में 1832 का, और इसमें हुआ कि पार्लियामेंट पे कंट्रोल कैसे किया जाए। तो पार्लियामेंट पे कंट्रोल करने के लिए आ, कमेटी बनाई गई, पार्लियामेंट्री कमेटी, और पॉलिटिकल पार्टी पे कंट्रोल करने के लिए बनाया गया विप, ठीक है। तो ये सब इस रिफॉर्म एक्ट में आए थे, आप लोग एक बार इसे पढ़ लीजिएगा। पांचवा क्वेश्चन क्या है? Revolutionary movements in Europe in eighteen twenties and thirties. 1820 में, 1820 से आगे और 1830 से आगे कौन-कौन से रेवोल्यूशनरी मूवमेंट्स हुए वो आप लोग इसमें पढ़ लीजिएगा। देखिए इसमें सीधा है वर्ल्ड वार खत्म हुआ था, सॉरी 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 एटीन ट्वेंटीज और एटीन थर्टीज़ में रेवोल्यूशनरी मूवमेंट में एग्रीकल्चर पे क्या इम्पैक्ट पड़ा, इंडस्ट्री पे क्या इम्पैक्ट पड़ा, हाँ, और मेजर लैंड लॉर्ड्स का क्या आ, कहना था, वो क्या चाहते थे, पिजेंट किसान क्या चाहते थे, और ये सबको लेकर ढेर सारे तकरारें हुई आम लोगों से और मोनार्कियल मोनार्कियल जो होते थे, जो राजशाही होते थे, उसके बीच में ये सब चलता रहा, ठीक है। एक बार आप इसे भी देख लीजिएगा। उसके बाद what led to the revolution of 1848 in Europe. 1848 में जो का जो रेवोल्यूशन है उसके बारे में आप लोग इसमें बताइएगा। आप लोग उसे एक बार 1848 का बहुत फेमस ये रेवोल्यूशन था। इसमें क्या हुआ था कि इसमें भी पढ़े लिखे लोगों ने रिवॉल्ट किया। जिस तरह का व्यवस्था चल रहा था, इंडस्ट्रियलाइजेशन आ रहा था, तो इंडस्ट्रियलाइजेशन का कुछ कुछ जो इफेक्ट पड़ा वो देखने को मिल रहा था। अच्छे अच्छे इफेक्ट तो थे ही, साथ में कुछ जो नेगेटिव एस्पेक्ट्स थे उसको लेकर के लिब, इसको मेन लिबरल्स, उदारवाद का क्रांति कहा जाता है, उन्होंने क्रांति किया। जो पढ़े लिखे लोग थे उन्होंने इसके पीछे क्रांति किया इसको लेकर के, ठीक, जिसमें पीजेंट एजुकेशन वर्कर्स, ये सब के भलाई के लिए मांग की गई। तो ये था 1848 का रिवोल्ट। तो 1820, 1830 का रिवोल्ट जो क्वेश्चन फाइव में है, 1848 का रिवोल्ट, ये सब आ, में से क्वेश्चन एक ना एक आएगा ही। आप लोग इसे एक बार इंटरनेट पे भी कम से कम सर्च कर लें, ठीक है। सातवां क्वेश्चन है industrial capitalism in Russia. Industrial capitalism Russia में आ, कब आया? देखिए जब इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, ठीक है, तो वो यूरोप में पहले हुआ, किधर? वेस्टर्न यूरोप में, ब्रिटेन, फ्रांस, ठीक न, लेकिन ये रसिया आते आते बहुत टाइम लग गया, रसिया में ये लेट से आया, ठीक। तो इसलिए आप एक बार इंडस्ट्रियल कैपिटलिज्म रसिया में पढ़ लीजिए, क्या कब आया और इसका क्या इम्पैक्ट पड़ा वो एक बार आप देख लीजिएगा। क्वेश्चन एट में है ब्यूरोक्रेसी और an important part of modern political system. ये ब्यूरोक्रेसी जो है, नौकरशाही, ये पॉलिटिकल सिस्टम का इम्पॉर्टेंट पार्ट है, कैसे, आप लोग इसे बता दीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नाइन क्या है, conditions of peasants in nineteenth century Europe. जब इन नाइनटीन सेंचुरी, हमेशा याद रखिएगा कि इस मशीनीकरण का दौर था, ये इंडस्ट्रियलाइजेशन का दौर था, ठीक है। तो इस वक्त आ, किसान पे इसका क्या प्रभाव पड़ा ये आप लोग लिख दीजिएगा, इसके बारे में आप पढ़ लेंगे एक बार, ठीक। अब है इटली में जो फांसीवाद आया वो क्या था, फांसीवाद का नेचर कैसा था। हम सब जान रहे हैं जैसे फांसीवाद जो है वो काफ़ी डिक्टेटरशिप था, हाँ, वो अपना एक सेंट्रल पावर स्थापित किया, अपने हिसाब से लॉ बना रहा था जिससे कि सिर्फ और सिर्फ देश का फ़ायदा हो, नेशन का फ़ायदा हो। तो एक बार आप फांसीवाद को देख लीजिएगा, इस इस आ, अपने रीजन को देखने के चक्कर में आम लोगों में क्या परेशानियां हो रही है वो कुछ भी नहीं देखा, सबका एक्सप्लॉयटेशन हुआ था, ठीक है। तो इटली में फासिस्ट स्टेट था, फांसीवाद राज इटली, उसको आप पढ़ लीजिएगा। इसी वक्त जर्मनी में था जैसे नाजी जर्मनी, जहाँ पे हिटलर का शासन चल रहा था, हाँ, तो ये सब एक समकालीन है, कंटेम्पोरेरी है, ठीक है। अब एलेवेंथ क्वेश्चन क्या है ये देखिए, टेंथ क्वेश्चन में फासिस्ट स्टेट था और नाइन्थ में पीजेंट का कंडीशन, ठीक। एलेवेंथ क्वेश्चन में है third Reich in Germany, Germany में तीसरा रीक क्या था, ठीक। तो देखिए इसको आप एक बार पढ़ तो लीजिएगा, लेकिन तीसरा रीक जर्मनी में था कि तीसरे रीक में जर, आ, ये नाजी जर्मनी का दौर आया जिसमें हिटलर का वर्चस्व बहुत ज़्यादा बना रहा, तो आप लोग इसको देख लीजिएगा। बारहवां क्वेश्चन क्या है, twelfth question, economy on polity during cold war period. अब जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर भी खत्म हो जाता है, दुनिया दो भाग में बट जाती है, दो ग्रुप में बट जाती है, एक तरफ यूएसएसआर था, दूसरी तरफ यूएसए था। तो इस भी इसके साथ इस समय इसका क्या इम्पैक्ट पड़ा पूरे दुनिया के इकोनॉमी पे और पूरे दुनिया के पॉलिटी पे, ये आप पढ़ लीजिएगा। इस वक्त याद रखिएगा जब दुनिया दो हिस्से में बटी थी, तो एक सॉरी दो हिस्से तो कहिए ही मत, दुनिया तीन हिस्से में बटी थी।
ठीक, एक यूएसए था, एक यूएसएसआर था और एक वो था जो ना ही यूएसए के साथ था ना ही यूएसएसआर के साथ था। वो क्या था? न, नाम पार्टी बनाया, नाम बना हुआ था, नॉन एलाइड ग्रुप था, जो कि दोनों में से किसी के साथ नहीं था। तो ये पॉलिटी एक तरह से मैंने आपको हल्का सा बताया है, आप इसे एक बार कवर कर लेंगे इंटरनेट से। इसमें उस कोल्ड वार के टाइम का पॉलिटी और इकोनॉमी दोनों पढ़ लेंगे। ठीक, थर्टींथ क्वेश्चन क्या है? Various theories of imperialism in Europe. Europe में इंपेरियलिज्म का वेरियस थ्योरी जो मैंने आपको बता दिया, शायद क्वेश्चन रिपीट कर किया है। ठीक है, बिस्मार्किज्म क्या था? देखिए बिस्मार्क आया कहाँ? बिस्मार्क जर्मनी में आया हिटलर के आने से पहले, मतलब जब फर्स्ट फर्स्ट वर्ल्ड वार खत्म हो गया और जर्मनी पे काफ़ी ज़्यादा कर्ज डाल दिया गया फ्रांस के द्वारा, अमेरिका के द्वारा, तो उस वक्त वहाँ के जो राजा थे कैसर सेकंड थे शायद, तो उनको हटा करके जो नया नया कॉन्स्टिट्यूशन बना जर्मनी को चलाने के लिए वो था बिस्का बिस्मार्किज्म। ये बिस्मार्क का आइडिया है, आप लोग इसे एक बार पढ़ लेंगे कि उन्होंने किस तरह से चलाने की कोशिश किया, उन्होंने एग्रीकल्चर पे क्या ध्यान दिया, इंडस्ट्री पे क्या ध्यान दिया, कॉन्स्टिट्यूशन पे क्या ध्यान दिया, आम लोगों के लिए कौन-कौन सा नियम, रूल नियम लेकर के आए, वो इसमें है। फिफ्टींथ क्वेश्चन है, the technological innovation for modern warfare. ये जो आधुनिक युद्ध था उसमें आधुनिक तकनीक, अब इंडस्ट्रियलाइजेशन आ गया था तो ढेर सारे वेपन्स बने थे, हाँ, तो वो क्या-क्या तकनीक थे उसके बारे में आप लोग देख लीजिएगा। सिक्सटींथ क्वेश्चन है, contribution of railway industrial in industrial expansion. Industry industries का फैलाव में रेलवे का क्या महत्वपूर्ण योगदान रहा, आप लोग इसे लिख दीजिएगा। लिबर्टी का धारणा क्या है, हम लोग लिबर्टी किसे बोलते हैं, नोशन ऑफ लिबर्टी, कुछ पॉइंट्स इसके आप लिख दीजिएगा। Various stages of colonialism in India, India में कॉलोनियलिज्म के वेरियस स्टेजेस क्या थे? जैसे इंडिया में तीन स्टेज में कॉलोनी हुआ, फर्स्ट स्टेज, सेकेंड स्टेज और थर्ड स्टेज। फर्स्ट स्टेज में हो गया आपको सेवनटीन फिफ्टी सेवन से लेकर के एटीन हंड्रेड थर्टीन तक, सेकेंड स्टेज एटीन थर्टीन से लेकर के लेकर के एटीन फिफ्टी एट तक सेकेंड स्टेज, और थर्ड स्टेज 1858 से लेकर के जब तक हमको हम लोगों को फ्रीडम नहीं मिल गई। तो इस बीच क्या-क्या हुआ, एक बार ट्रेड पे मोनोपोली आया, दूसरी बार फ्री ट्रेड का चलन चला, ठीक, और उसके बाद ये तीनों स्टेज में आप लोगों में इसमें क्या-क्या है आप लोग एक बार देख लेंगे। तो यही सब हैं कॉलोनियलिज्म, इम्पेरियलिज्म, ये हर एक स्टेज में इंडिया में फैलाते। एक बार आप इंड, इंडियन कॉलोनी को पढ़ लीजिएगा, मतलब स्टडी मटेरियल में तो मिल ही जाएगा, नहीं है तो आप एक बार इंटरनेट से देख लीजिएगा इसको, ठीक है।
नाइनटीन्थ, नाइनटीन्थ क्वेश्चन क्या है, new economic policy in Soviet Union. अब थ्री स्टेज में दे-, दे-, देखिए, जैसे थ्री स्टेज में हम लोग इंडिया का कॉलोनी पढ़े क्वेश्चन 18 में, इसी तरीके का एक नया इस, इसी तरह से ये जो है न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी लाया गया सोवियत यूनियन में। अ, सोवियत यूनियन मतलब, अ, आजकल का रूस। तो उन्होंने अपने इकोनॉमी को बढ़ा चढ़ा के बढ़ाने के लिए, इनोवेशन लाने के लिए, अ, कुछ स्टेज में अपने, अ, इकोनॉमी को बढ़ाए। जैसे उन्होंने 5 ईयर प्लान्स लेकर के आया, पंचवर्षीय योजना था, ताकि युद्ध के बाद जो इकोनॉमी रूस का ख़राब हुआ था, यो, अ, सोवियत यूनियन का ख़राब हुआ था, वो वापस पटरी पे आ सके। तो वो, अ, ये जो, अ, नया policy, economy, new economic policy आया, ये पंचवर्षीय योजना के तहत रूस में लाया गया, जिसमें इंडस्ट्री पे ध्यान दिया गया और एग्रीकल्चर पे ज़्यादा ध्यान दिया गया। ठीक, ट्वेंटी बीसवां क्वेश्चन क्या है, relationship between demographic growth and economic change. ठीक, पॉपुलेशन के बढ़ने से हाँ अर्थव्यवस्था पे क्या प्रभाव पड़ता है, ये दोनों के बीच क्या रिलेशन है, आप लोग इसे लिख लीजिएगा। ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन, जैक्सोनियन डेमोक्रेसी है। जैक्सोनियन डेमोक्रेसी कब आया था? ये अमेरिका में आया था। ये एक तरह से शुरू हो चुका था अमेरिका में लोगों के खुद का शासन। हाँ, इसमें एक फीडबैक था कि इसमें वोट देने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ गोरे लोगों को दिया गया था, बाकी सब चीज़ जैसा एक डेमोक्रेटिक कंट्री में होता है उसकी शुरुआत हो गई थी। तो वो जैक्सोनियन डेमोक्रेसी में आप लोग एक बार देख लीजिएगा। ये था 21 questions of BHIE 107 and EHI 07, which is very important for exam perspective. ठीक, आप लोग इसे देख लीजिएगा। इसमें से 90 प्लस क्वेश्चन, 90% क्वेश्चन तो इसमें से आएंगे। आप लोग एक बार इसे देख लीजिएगा। आप लोगों का एग्जाम बहुत अच्छा जाए। All the best, thank you.